Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera, Indian Express. एक और 2 अगस्त, कल जो न्यूज़ एडिटोरियल है वो नहीं आया था, तो अब जो है हम 1 और 2 अगस्त दोनों जो एडिटोरियल हैं जो जो पब्लिश हुए हैं उन सबको जो है यहाँ पे देंगे कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से, और जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है वो तो मैं आपको बताऊंगा, और इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ होती है वो भी जो है मैं आपको बता देता हूँ। आगे बढ़ते भाई, आज का Indian Express कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आज है 2 अगस्त 2022, ये आप देख सकते हो फाइव जी का ऑप्शन जो है यहाँ पे चल रहा है। बेसिकली यहाँ पे inflation को लेके जो है अपोजिशन यहाँ पे बोल रहा है, जॉब लॉस हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखो तो फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पे ये भी, ये भी कहा कि नो रिसेशन, मतलब रिसेशन आने की बिल्कुल जो है उम्मीद नहीं है। इसके अलावा स्टैगफ्लेशन भी जो है हमको देखने को नहीं मिलने वाला। अब देखो जो स्मृति ईरानी है, उनकी जो बेटी है, उनके ऊपर जो है यहाँ पे एक मामला जो है दायर किया गया कि भैया जो इनकी डॉटर है स्मृति ईरानी की, उनके नाम पे जो है गोवा पे बार आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि उसका लाइसेंस जो है रिन्यू किया गया और उसका लाइसेंस जो है दूसरे के नाम पे जो है देखने को मिल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो 1 तारीख का जो न्यूज़ एडिट, जो Indian Express है वो आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ईडी की न्यूज़ है, संजय राउत जो शिवसेना के हैं उनको जो है धर लिया। अब ईडी के बारे में मैंने जो है आपको बहुत बार बताया, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होती है, ठीक है। और इसका एक पीएमएलए जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है वो भी यहाँ पे बनाया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में क्या ईडी के पास पावर होती है कि वो किसी को भी समन कर ले, किसी को भी धर ले, ठीक है। सिंपल, तो ईडी के पास जो है यही पावर होती है। और ईडी समझ लो इनकम टैक्स के पापा होते हैं। इनकम टैक्स हम जैसे इंसान जो है ना, आम इंसान, उनको जो है इनकम टैक्स पकड़ती है, लेकिन ईडी जो होती है, जो बड़े लेवल के जो कारनामे करते हैं ना, उन पे जो है ईडी यहाँ पे बैठती है। मतलब मिनिस्टर्स हो गए, बड़े जो बिजनेसमैन है, तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वहाँ पे उनसे बात करती है और उनको जो है अरेस्ट करती है, उनसे जो है पूछताछ करती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आज का न्यूज़ एडिटोरियल जो है ये फ्रेश स्टार्ट एट 75। भारत और पाकिस्तान दोनों ही जो है 75 साल हो रहे हैं दोनों की आज़ादी को। पाकिस्तान 14 अगस्त को आज़ाद हो गया था, वो थोड़ा एक कदम जो हमसे आगे रहना चाहते हैं लेकिन रह नहीं पाते। और भारत जो है 15 अगस्त 1947 को जो है आज़ाद हुआ था। इसके अलावा दूसरा है टेकिंग ऑन द टटमाडाओ। अब देखो यहाँ पे जो म्यांमार में जो रिजीम चल रही है ना, मतलब जनता रिजीम चल रही है, जिस तरीके से मिलिट्री ने कू कर लिया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात करी जा रही है कि लोग जो है बहुत ज़्यादा परेशान हैं। यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट भी कितने सारे लोग जो है यहाँ पे मारे जा रहे हैं। इसके अलावा भी कई सारे जो देश है वो यहाँ पे कोई मदद नहीं कर रहे, यूनाइटेड नेशंस भी यहाँ पे मदद नहीं कर रहा, सिर्फ रिपोर्ट जो है भेज दी कि म्यांमार में इतने लोग जो है मारे जा रहे हैं। भारत, इसके अलावा क्वाड, आसियान, ये सब जो देश हैं ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कुछ भी जो है एक्शन नहीं ले रहे, ना सैंक्शन इंपोज कर रहे हैं। जैसे अब रशिया ने यूक्रेन पे वॉर डिक्लेयर कर दिया तो देखो रशिया के ऊपर कितने सारे सैंक्शन लगा दिए। वैसे ही म्यांमार में भी जो है जो जनता रिजीम है, जो यहाँ पे मिलिट्री है, उसके ऊपर जो है कुछ ना कुछ यहाँ पे जो है सख्त एक्शन लेने की ज़रूरत है, नहीं तो ऐसा है जो कई सारे लोग यहाँ पे मारे जाएंगे। इसके अलावा भारत का जो है एक इंटरेस्ट भी देखने को मिलेगा आपको म्यांमार में। क्यों? क्योंकि हमारा पड़ोसी पड़ोसी है। तो आज अगर आप देखोगे तो आपको ये जो पूरा न्यूज़ एडिटोरियल है, इंडिया के जो पड़ोसी हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, इन सब के बारे में इन दोनों एडिटोरियल्स में जो है बताया गया है। एक तरफ तो इंडिया पाकिस्तान की आज़ादी के बारे में बात करी जा रही है, वहीं म्यांमार में जिस तरीके की स्थिति चल रही तो उसके बारे में जो है बताया गया है।
डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में, काफ़ी कुछ जो है आज आपको जानने को मिलेगा। इसके पहले मैं आपसे पूछूंगा कि हाल ही में एक रॉकेट जो है क्रैश हो गया, एक रॉकेट जो है धरती पे गिर गया है, तो उसका नाम है लॉन्ग मार्च, वो किस देश का है? तो कमेंट बॉक्स में जो है आपको बताना है, ठीक है। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्स को कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पर भी लॉग इन कर सकते हो। सबसे पहले तो भाई बंगाल में देखो सात नए डिस्ट्रिक्ट बनाए जाएंगे, तो अब टोटल जो है तीस डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे। आपको नाम रख नाम याद रखने की जरूरत नहीं, हाँ, लेकिन बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन मतलब West Bengal public service commission की जो पढ़ाई कर रहे हैं ना, बिहार ने वेस्ट बंगाल के जो लोग हैं, तो उनको जो है यहाँ पे याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत है कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट जो है बनाए जा रहे हैं। तो जो लोग इसको बंगाल से सुन रहे होंगे तो भैया थोड़ा सा जो है यहाँ पे क्या करना है, इसकी जो है डिटेल ले लेना। इस पे जो है बिल्कुल क्वेश्चन इस बार वेस्ट बंगाल पीएससी पे बनेगा या वेस्ट बंगाल के जो भी एग्जाम है उन पे जो है बन सकता है। लेकिन पहले इंश्योर कर लेना कि भाई वो वैकेंसी सही है कि नहीं, नहीं तो फिर से घोटाला हो गया तो नौकरी भी जा सकती है। अभी देखो ना क्या जो पोजीशन है वो आपको देखने को मिलेगी बंगाल की। आगे बढ़ते हैं भाई, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। करीब आठ लोग की जो है डेथ हो गई है, पांच इंजर्ड हो गए एमपी के हॉस्पिटल फायर में, जबलपुर में ही हुआ, मेरे घर से दो किलोमीटर दूरी की जो है ये पूरी वारदात है। लेकिन देखो यहाँ पे कंसर्न बहुत सारे निकल के आ रहे हैं। ये आप देख रहे हो ना, ये हॉस्पिटल को आप देखो, कोविड के समय ये हॉस्पिटल बना है दो हज़ार उन्नीस में। अब देखो इतनी छोटी जगह पे यहाँ पे हॉस्पिटल बना लेते हैं, इसके बाद होती क्या है कि यहाँ पे प्रॉपर दोनों तरफ अगर आप देखो तो निकलने की कोई जगह आपको देखने को नहीं मिलने वाली, ना इस तरफ जगह है ना इस तरफ जगह है, तो प्रॉपर एग्जिट जो है यहाँ पे नहीं थे, तो लोग जो है वहाँ पे स्टक हो गए, लोग जो है फंस गए, लोगों को ऊपर जाना पड़ा, लेकिन लोग जो है नहीं बच पाए। ये अब देखो किस तरीके से जो है आग लगी है, कई सारे लोग जो है यहाँ पे मारे गए। और आप ये पैसेज देखो, कितना सा पैसेज जो है आपको देखने को मिलेगा आने जाने के लिए, ठीक है। तो ये जो है बहुत ही प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन जो है यहाँ पे बन गई है। एक्चुअली में न्यूज़ आर्टिकल जो है यहाँ पे बताते हैं कि दस लोग की जो है डेथ हुई है। इसके अलावा पाँच लाख रुपए जो है यहाँ पे शिवराज सिंह चौहान जो कि मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है, उन्होंने भी जो है यहाँ पे अनाउंस कर दिया। लेकिन देखो ये जो इवेंट हुआ है ना, ये जो पूरा इंसिडेंट हुआ है, इससे जो सरकार है भारत की, उसको जो है प्रॉपर पॉलिसी फ्रेम करने की ज़रूरत है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो आने वाले समय में मेजर इंसिडेंट जो है आपको पूरे इंडिया भर में देखने को मिलेंगे। और आप सर्वे भी पढ़ लेना तो आपको समझ में आएगा कि कई सारे हॉस्पिटल्स में जो आईसीयूज़ हैं उन्हीं में जो है यहाँ पे आग लगती है, शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो आग जो है लगती है, ठीक है। और देखो एक मैंने वीडियो पीस पे बनाया था कि भारत सरकार को जो है प्रॉपर तरीके से जो पॉलिसीज़ हैं उनको जो है फॉर्म करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं भाई, तो ये फ्रेश स्टार्ट एट सेवेंटी फाइव। अब देखो हो क्या रहा है यहाँ पे कि अगर आप इंडिया पाकिस्तान और बांग्लादेश, इनमें आप कंपैरिजन करोगे तो सबसे अच्छा देश आपको देखने को मिलेगा जिसने तरक्की करी है वो है भारत। दूसरा है बांग्लादेश। बांग्लादेश 1971 में बना, लेकिन आज अगर आप पर कैपिटा इनकम देखोगे ना तो भारत से ज़्यादा पर कैपिटा इनकम जो है आपको बांग्लादेश की देखने को मिलेगी। वहीं पाकिस्तान देखो पूरी तरीके से कोलैप्स हो चुका है, आज वो अपनी धरती बेचने पे मजबूर है। हाल ही में उन्होंने कानून भी जो है पास किया है कि हम जो है अपना जो एरिया है उसको जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेल आउट करेंगे। तो पाकिस्तान की स्थिति दिन ब दिन खराब होती जा रही है। इसका सिंपली रीजन यह है कि यहाँ पे प्रॉपर स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है। अगर इसी तरीके से चलता रहा ना, देखो पाकिस्तान ऑलरेडी कोलैप्स हो गया, पाकिस्तान में है ही क्या, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, ना आई आई टीज़ है ना कुछ है। एक आई I T आपको देखने को नहीं मिलेगा पाकिस्तान में। उन्होंने सोचा था कि हम आई I T बनाएंगे, लेकिन वो नहीं बन पाए। अच्छा हुआ कि न्यूटन चाचा जो है ना वो पैदा नहीं हुए, या आइंस्टीन जो है पाकिस्तान में पैदा नहीं हुए, नहीं तो वो कभी भी जो है कोई यहाँ पे रिसर्च नहीं कर पाता। तो न्यूटन चाचा के ऊपर जो है यहाँ पे सेब नहीं गिरता, एक बम जो है गिर सकता था। इसके अलावा आइंस्टीन भी होते ना तो पाकिस्तान में रह के जो है कुछ भी नहीं कर पाते। इसके अलावा बड़े बड़े साइंटिस्ट भी जो है पाकिस्तान में कुछ रह के नहीं कर पाए। अब देखो जो आर्टिकल है वो यहाँ पे ये कहता है कि इंडिया और पाकिस्तान जो है सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी अपनी इंडिपेंडेंस की सेलिब्रेट कर रहे हैं। हमारे पचहत्तर साल हो जाएंगे इस बार आज़ादी, तो ये अमृत महोत्सव भी हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जो पार्टीशन हुआ था भारत पाकिस्तान का, उसमें हमको कई सारी ट्रेजेडीज भी देखने को मिलती हैं। जब इंडिपेंडेंस डे हम सेलिब्रेट करते हैं तो उसके साथ साथ पार्टीशन की बहुत सारी ट्रेजेडीज भी हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है मारे गए, पार्टीशन हुआ, दोनों तरफ के लोग जो है मारे गए, कोई एक तरफ के लोग यहाँ पे नहीं मारे गए, ठीक है। लेकिन अगर आप आज इंडिपेंडेंस के बाद देखते हो पचहत्तर सालों के बाद, तो भारत में आपको एक स्टेबल गवर्नमेंट और स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट देखने को मिलती है। वहीं भारत में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है कंसीडर किए जाते हैं कि एक बहुत ही अच्छे पॉलिटिशियन है, बहुत अच्छे प्राइम मिनिस्टर हैं। अगर आप इंटरनेशनल इंटरनेशनली उनकी इमेज देखोगे तो इंटरनेशनली लोग जो है उनको प्रेस करते हैं, ठीक है, हाँ नरेंद्र मोदी जो है एक बहुत ही अच्छा लीडर है। इसके अलावा इनके पास पॉलिटिकल फ्रीडम भी है, डिप्लोमेटिक एक्शन भी जो है लेने में ये बिल्कुल सक्षम है। आप देखो क्या बढ़िया डिप्लोमेसी जो है ये खेलते हैं। यूक्रेन यहाँ पे उचकता था कि अरे इंडिया जो है सपोर्ट नहीं कर रहा, इंडिया को जो है बॉयकॉट करना चाहिए, इंडिया जो है कुछ यहाँ पे नहीं करता। तो इंडिया ने क्या किया, एक बोरी गेहूं जो है रशिया को भेज दिया, सरेंडर हो गया यूक्रेन कि अरे यार ये तो दिक्कत वाली बात है, ठीक है। तो देखो अगर आप पॉलिटिकली या डिप्लोमेटिकली देखोगे तो नरेंद्र मोदी की जो स्टेटमेंट्स है, इसके अलावा जो एस जयशंकर जो कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, वो बहुत ही बहुत ही मतलब एक आप कहोगे वेटेज वाली, बहुत कम शब्दों में बहुत ज़्यादा जो है बोल जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है एक आपको उनका एक जो पावर है वो देखने को मिलेगा। अब देखो अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान जो है डिफिकल्ट सिचुएशन से गुजर रहा है। मतलब पाकिस्तान में तो पहले ही इतिहास में बहुत ही बेकार जो है सिचुएशन आई है, लेकिन अब अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान में और ही बुरे दिन जो है हमको देखने को मिल रहे हैं। पहला तो यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है नवाज शरीफ, वो अभी अगर आप देखोगे तो करंट गवर्नमेंट है उनकी, लेकिन फिर भी यहाँ पे ये नहीं कहा जा सकता ये कब तक जो है प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, ठीक है।
दूसरी तरफ यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अगर फ्रेश इलेक्शन की जो है डिमांड करी जा रही है कि पाकिस्तान में फ्रेश इलेक्शन जो है होंगे, और आने वाले समय में आप देखोगे तो कुछ समय बाद जो है फ्रेश इलेक्शन होंगे। लेकिन एक इंटरव्यू यहाँ पे हुआ ताशकंद में, जहाँ पे आप देखोगे तो एक समिट भी हमको देखने को मिलेगी, तो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर यहाँ पे पहुंचे पाकिस्तान के भी, बिलावल जरदारी भुट्टो, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने ऑनेस्ट चीज़ कही, इन्होंने यहाँ पे ये कहा कि भैया प्रॉब्लम तो है, हमको इंडिया के साथ जो है एंगेज बिल्कुल यहाँ पे करना चाहिए। लेकिन अगर आप देखोगे तो शाह महमूद कुरैशी जो कौन है, जो कि पहले इमरान खान की सरकार में विदेश मंत्री रहे, तो इन्होंने जो है कई बार यहाँ पे स्टेटमेंट दी कि भारत जो है यहाँ पे गलत करता है, इमरान खान की पॉलिसीज अगर आप देखोगे तो भारत पे डायरेक्टली अटैक करते थे। लेकिन जो बिलावल जरी अली भुट्टो है ना, इन्होंने एक मैच्योरिटी की तरह जो है यहाँ पे आंसर दिया, मतलब मैच्योर एक इंसान की तरह यहाँ पे आंसर दिया है, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे ये भी कहा कि हमको जो प्रॉब्लम्स हैं उनको जो है फिक्स करना चाहिए डिप्लोमेसी के थ्रू। इसके अलावा यहाँ पे ये भी कहा कि पाकिस्तान के पास जो है कोई और चॉइस भी नहीं है, पाकिस्तान के पास सिर्फ यही चॉइस है कि हम जो है भारत से यहाँ पे ट्रेड को करें। और देखो कहीं ना कहीं आप देखोगे तो इससे पाकिस्तान को भी जो है फ़ायदा होगा, इंडिया को भी फ़ायदा होगा। अब इंडिया देखो नट्स पे जो आते हैं ना वो पाकिस्तान से हम जो है मंगाते थे, लेकिन जो ट्रेड है अभी बंद है। अब देखो पाकिस्तान जो है यहाँ पे प्याज के लिए भारत पे डिपेंडेंट है, ठीक है। और अगर आप कल्टीवेशन देखोगे तो इंडिया में काफ़ी अच्छा कल्टीवेशन होता है। अब देखो अगर आप सोच के देखो, आपके एक पड़ोस में दुकान है, ठीक है, मान लो ये जो है आपका घर है और ये पड़ोस में आपके दुकान है, और एक दुकान जो है करीब एक किलोमीटर दूर पे या आधा किलोमीटर दूरी पे, तो आप इसी से सामान लेना पसंद करोगे ना भाई। आप बोलोगे पाँच मिनट में पैदल जो है लेके आ जाऊंगा। अब यहाँ पे आप गाड़ी निकालोगे, साइकिल निकालोगे, उसके बाद जो है यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे मान लो भीड़ भी होगी तो आपको आधा घंटा खड़े रहना पड़ेगा, फिर जो है आप यहाँ पे सामान लोगे। तो सिंपली कहानी यहाँ पे यही है, आर्टिकल ये बोलता है कि भैया अपने में अपने जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है उसको जो है यहाँ पे संभाल लो। तो अगर तुम भारत के साथ जो अच्छे रिलेशन बना के रखोगे, पाकिस्तान को ये कहा जा रहा है, तो भैया तुम्हें जो है बेनिफिट होगा, पास से सामान जो है तुम्हें सस्ता भी पड़ेगा, ठीक है। अब आप इसी दुकान में जाओगे, बोलोगे बल्क में सामान चाहिए, तो आपसे जो है पैसे भी यहाँ पे कम कर देगा, और इतनी दूर जो पेट्रोल का खर्चा है वो भी आपका नहीं होगा, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि भैया पास से जो है सामान ले लो, अपने जो रिश्ते हैं वो भारत से सुधार लो, नहीं तो स्थिति जो है तुम्हारी और भी जो है खराब हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जब अटल बिहारी वाजपेयी जो है यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी रहे, तो उन्होंने भी जो कई सारे स्टेटमेंट दिए, बहुत अच्छे भाषण जो है देते थे। तो उन्होंने जो है यहाँ पे ये भी कहा कि भैया हमको जो है भारत, हमारा पड़ोसी जैसा भी है जो है तो पाकिस्तान ही है, कोई और जो है यहाँ पे पड़ोसी नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जो नए जो यहाँ के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं बिलावल जो जरदारी भुट्टो, तो उन्होंने यहाँ पे ये भी कहा, कई सारे पॉइंट्स को भी जो है यहाँ पे बताया है कि अगर आप पाकिस्तानी करंट पोजीशन अगर आप देखोगे तो ये जो है हमको काफ़ी ख़राब देखने को मिलती है। लेकिन वहीं अगर आप इंडिया को देखोगे तो इंडिया की जो कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस हैं वो हमको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और देखो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान में सभी जो मेजर पार्टीज़ हैं, इमरान खान तहरीक इंसाफ की जो है कोएलिशन गवर्नमेंट रही इस्लामाबाद में, लेकिन देखो इस समय अगर आप देखो तो आर्मी चीफ जो कमर जावेद बाजवा हैं उनका भी जो है आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो इमरान खान ने यहाँ पे क्या किया, कैंपेन भी जो है चलाया जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसके सामने कि यार देखो सब पॉलिटिकल पार्टी जो इनको यहाँ पे सपोर्ट कर रही हैं और हमारा जो है यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। इसके अलावा अगर आप जनता को देखो तो जनता काफ़ी हद तक जो इमरान खान के साथ भी है, क्योंकि हाल ही में पंजाब की असेंबली जो है, मतलब मेनली जो बेसिकली पंजाब एक प्रोविंस है पाकिस्तान में, तो वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इमरान खान की पार्टी है उसका जो है आपको पावर देखने को मिलेगा। और जनता भी यहाँ पे ये कहती है कि यूएस ने जो है यहाँ पे इंटरवेंशन किया, यूएस ने जो है इमरान खान को हटा दिया, क्योंकि इमरान खान यहाँ पे रशिया जो है व्लादिमीर पुतिन से मिलने चले गए जब उन्होंने जो है वॉर को डिक्लेयर किया तब, ठीक है। तो आखिरकार देखोगे तो कहीं ना कहीं यूएस जो है यहाँ पे जो पाकिस्तान में जो इमरान खान की सरकार है उसको जो है यहाँ पे पूरे तरीके से बर्बाद कर दिया। अब आप यहाँ पे ये पूछोगे क्या ये पॉसिबल है कि यूएस ऐसा कर सकता है? हाँ भाई बिल्कुल हो सकता है। देखो सिंपली यूएस के पास है पावर और पैसा, तो अब ऐसी बात है कि इमरान जो पाकिस्तान के जो डिप्लोमेटिक लीडर होंगे, पाकिस्तान के जो एमपी एमएलए होंगे, कितना पैसा खाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, एक दो करोड़। अमेरिका के लिए एक दो करोड़ क्या है, कुछ नहीं है, उनको तो दो चार करोड़ मिल जाएंगे तो वो उतने में ही जो है खुश हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं आप देखो तो यूएस का भी इंटरवेंशन है, मैं जो है खुल के यहाँ पे बोल रहा हूँ, ठीक, क्योंकि ये न्यूज़ एडिटोरियल तो मैं जो है आपको चीज़ें बता सकता हूँ। तो देखो अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इमरान खान जो है कहीं ना कहीं सिविलियन जो राइवल्स हैं उनके बीच में भी आपको देखने को मिलेंगे, मतलब जिस तरीके की सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो रही है तो ये भी कहा जाता है कि भैया सिविल जो वॉर है वो भी होने की यहाँ पे स्थिति है। इसके अलावा अगर आप देखो तो इमरान खान के साथ के लोग भी जो इमरान खान को यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं कि इमरान खान ने जो भी यहाँ पे किया वो गलत है। इसके अलावा जो बाजवा है उनको भी यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जाता है। अब देखो अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो तीन डिकेट्स मतलब पिछले तीस सालों में कश्मीर में जो इंसर्जेंसी हो रही है उसमें जो है आपको पाकिस्तान का सपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन इंडिया जो है काफ़ी हद तक उन इंसर्जेंसी को जो है यहाँ पे क्या कर रहा है, काउंटर करने की कोशिश करता है। अब नाइनटीन नाइंटीज़ में कश्मीर में जो है इश्यूज यहाँ पे शुरू हो गए थे। अब देखो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि चाइना टर्की जो जैसे देश है ना वो एक समय पाकिस्तान का सपोर्ट करते थे, लेकिन आज समय वो भी जो है पाकिस्तान का सपोर्ट नहीं कर रहे। अब देखो एक ज़माने में यूएस और वेस्ट जो है वो पाकिस्तान को एक मेन पार्टनर मानते थे सदर्न एशिया में, लेकिन अब जो है उन्होंने भी अपनी पॉलिसीज़ को चेंज कर दिया। इंडिया फर्स्ट की पॉलिसी जो है वो यहाँ पे अपनाते हैं कि भारत को जो है सबसे आगे करो, भारत जो है डेमोक्रेसी पे फोकस करता है। इसके अलावा यहाँ की सरकार जो है आतंकवाद पे भी यहाँ पे जो है काउंटर करती है। और अगर आप देखोगे तो ये इन लोग का इंटरेस्ट भी है, क्योंकि अगर देखो मिडिल ईस्ट में देखोगे ना तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, खासकर मेनली अफगानिस्तान जैसा देश, अब वहाँ पर अगर मान लो किसी को मिलिट्री भेजना होगी तो क्या करेगा भाई, इंडिया को बोलेगा कि इंडिया जो है यहाँ पे अपने जो पीस कीपिंग फोर्स है वो यहाँ पे भेजेगा। अफ्रीका में जो प्रॉब्लम चल रही है तो कौन, कॉन्गो में अगर आप देखोगे और भी जगह देखोगे तो इंडिया की जो पीस कीपिंग फोर्सेज है वो यहाँ पे भेजी जाती हैं, ठीक है। तो वहाँ पे दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो गल्फ कंट्रीज़ की हम बात करें तो गल्फ कंट्रीज़ भी आज समय पाकिस्तान को जो है यहाँ पे दरकिनार कर देती हैं। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान में जो है यहाँ पे देख लिया कि लोग जो है यहाँ पे सही नहीं है, यहाँ की सरकार जो है प्रॉपर काम नहीं करती। तो आज के समय सिंपली ये कहा जा रहा है कि भैया इंडिया जो है हर जगह आपको नाम कमाता हुआ दिखेगा, लेकिन पाकिस्तान की औकात जो है पाँच पंजी की भी देखने को आपको नहीं मिलेगी, ठीक है।
इसके अलावा पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है डीप क्राइसिस से गुजर रही है। पाकिस्तान आज समय आईएमएफ से यहाँ पे बात कर रहा है कि भैया हम जो है गरीब होते जा रहे हैं, हमको जो है थोड़ा यहाँ पे पैसा दे दो, नहीं तो हम जो है बिल्कुल यहाँ पे मर जाएंगे, हम जो है अपनी धरती बेचने पे मजबूर हैं। इसके अलावा पाकिस्तान का इकोनॉमी डेटा अगर आप देखोगे तो टेन टाइम स्मॉलर है, मतलब भारत के कंपेरिजन में पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है बहुत ही कम है। वहीं अगर आप बांग्लादेश की इकोनॉमी देखोगे तो यहाँ पे ये बताया जाता है कि दो हज़ार बाईस के अंत तक ये जो है करीब हंड्रेड बिलियन डॉलर की हो जाएगी। अब आप सोच के देखो, पाकिस्तान जो है आ, मतलब आ, बांग्लादेश जो पाकिस्तान से यहाँ पे अलग होके बना, भाई बांग्लादेश जो था वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये भारत है, ये पाकिस्तान है, ये भी पाकिस्तान था नाइनटीन सेवेंटी वन में। जो ईस्ट पाकिस्तान है वो क्या बन गया, बांग्लादेश बन गया। अब उसके बाद अगर आप देखोगे तो बांग्लादेश से कंपेयर आप करोगे ना पाकिस्तान को, तो बांग्लादेश से ही बना पाकिस्तान, ठीक है। उसके बाद आज उसकी जीडीपी जो है आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। इसके अलावा यहाँ पे ये भी कहा जाता है कि भैया पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है छोटी होती जा रही है और जो बांग्लादेश की इकोनॉमी है वो यहाँ पे हंड्रेड बिलियन डॉलर की जो है हो जा रही है, ये इनका टारगेट है। तो आप देखो कहीं ना कहीं पाकिस्तान की जो रेलेवेंस है दुनिया भर में वो कम होती जा रही है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यूएस और चाइना के बीच और रशिया के बीच में जो कन्फ्रंटेशन यहाँ पे चल रहा है, उसके बीच में पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान, वो यहाँ पे कहाँ चले गए, वो रशिया से मिलने चले गए, ठीक है, व्लादिमीर पुतिन से मिलने चले गए। तो और जो है यहाँ पे यूएस का इंटरेस्ट जो है पूरे तरीके से खत्म हो गया। अब देखो आज समय यूएस चाइना के बीच में नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक पाकिस्तान जो है एक तरीके से यहाँ पे मीडिएटर बन के काम करता था। पाकिस्तान को यहाँ पे बेनिफिट भी होता था कि हाँ भाई ठीक है, हम जो है यहाँ पे बहुत मज़े ले लेंगे, हम जो है बहुत यहाँ पे मेहनत जो है कर लेंगे और यूएस और चाइना के बीच में हम रहेंगे तो इससे जो हमको बेनिफिट भी होगा। लेकिन आखिरकार आज अगर आप देखोगे तो यूएस भी जो है पाकिस्तान को दरकिनार करके बैठा हुआ है। तो ओवरऑल यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया पाकिस्तान की स्थिति जो है दिन बर दिन खत्म होती जा रही है और रैपिडली अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान जो है डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान को जो है यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप लेने चाहिए। नवाज शरीफ भी अगर आप देखो तो मुस्लिम लीग के थे ये, इसके अलावा आसिफ अली जरदारी जो है ये पीपल्स पार्टी के थे। तो यहाँ पे ये दोनों चाहते थे कि हम जो है अपने रिलेशंस जो है इंडिया से यहाँ पे क्या करें, इंप्रूव करें। पहले अगर आपने देखा होगा तो नवाज शरीफ रहे हैं जो वो बेसिकली यहाँ पे इसी चीज़ पे फोकस करते थे। नवाज शरीफ थे एक तरफ, अटल बिहारी वाजपेयी थे, ठीक है। कई सारे इनिशिएटिव इन्होंने यहाँ पे चलाए, लेकिन उस समय कारगिल वॉर जो है हो गया, ठीक है। लेकिन अगर आप देखोगे आज के समय तो कहीं ना कहीं आपको जो है पाकिस्तान में जो है डिक्लाइन देखने को मिलेगा। अब राइटर यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि भैया अब जो है समय बहुत अच्छा है, पचहत्तर साल हो गए लड़ते लड़ते, तुमने तो लड़के यहाँ पे कुछ कर नहीं लिया, तुमने तो अपनी जीडीपी भी नहीं बढ़ाई, तुम्हारे जो लोग की पर कैपिटा इनकम है वो भी यहाँ पे कम है, तो भैया अच्छा मौका है कि पचहत्तर साल हो रहे तो इंडिया से यहाँ पे नेगोशिएशन शुरू कर दो, नहीं तो तुम्हारा जो है डिप्लोमेटिकली पॉलिटिकली सब कुछ जो है यहाँ पे खर खराब हो जाएगा। और एक तरह से चाइना जो है तुमको यहाँ पे मतलब बत्ती दे ही रहा है, चाइना जो है और तुमको डिक्लाइन कर रहा है। वहीं अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया अब जो है समय आ चुका है कि प्रॉपर जो है यहाँ पे एंगेजमेंट की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो करंट सिचुएशन है वो आपको एक जो अच्छी सिचुएशन है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है।
अब अगर आप पिछले आठ सालों में भारत को देखते हो तो इंडिया का जो चेंजेस है वो हमको देखने को मिल रहे हैं। कश्मीर में जो टेररिज्म था उसमें भी हमको कमी देखने को मिल रही है। अब क्या होता था, पहले पाकिस्तान के यहाँ पे लोग आते थे टेररिस्ट, हमको जो है मार देते थे, हमारे यहाँ के जवानों को मार देते थे, लेकिन अब जो है इंडिया भी यहाँ पे रिटेलिएट कर रहा है। तो 2014 से अगर आप देखोगे तो अब पाकिस्तान जो है यहाँ पे ये कहता है कि अब जो है भैया मतलब कॉन्स्टिट्यूशन को यहाँ पे फोकस करो, वो इंडिया को यहाँ पे ये कहता है। तो पाकिस्तान को अब जो है बदतमीज़ी का यहाँ पे मीनिंग जो है पूरी समझ में आ रहा है कि आखिरकार असली जो बदतमीज़ होता है वो क्या होता है। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक चीज़ और भी कही जा रही है कि जब हमारे पहले जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र, मतलब जैसे मनमोहन सिंह आप ले लो, तो वो बहुत अच्छे थे, बहुत शांत, बहुत पढ़े लिखे थे, तो यहाँ पे बहुत अच्छे से बात करते थे कि भैया हमको जो है इंटरनेशनल लॉ को यहाँ पे फॉलो करना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब अगर आप देखो तो नरेंद्र मोदी जी प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो यहाँ पे सुनते ही नहीं है किसी की। तो यहाँ पे बहुत अच्छा कहा जा रहा है कि भैया अब जो है बहुत अच्छा मौका है कि पार्टीशन तो हो गया है, लेकिन अब इंडिया और पाकिस्तान को जो है एक नए विजन की तरफ जो है फोकस करना चाहिए। तो मोदी जी तो यहाँ पे भैया पीस की बात करते हैं कि भैया देखो जो हम जो है शांति की यहाँ पे बात करते हैं और हर बार जो है यही मैसेज देते हैं, लेकिन पाकिस्तान जो है यहाँ पे इस चीज़ को नहीं समझता। आगे चलते हैं भाई टेकिंग ऑन द टटमाडाओ। अब देखो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया अगस्त वन को 18 महीने जो है हो जाएंगे मिलिट्री कूप म्यांमार को। अब United Nation human right monitor यहाँ पे कर रहा है और इसकी रिपोर्ट भी आई कि भैया 2000 लोग जो है यहाँ पे मारे गए, इसके अलावा 14,000 जो है मतलब प्रिजन में है। इसके अलावा इनमें से 90 लॉ मेकर है, मतलब लॉ मेकर्स का मतलब सांसद वगैरह को भी जो है धर लिया है। सात लाख जो है रेफ्यूजी हो गए, हाफ मिलियन जो है करीब यहाँ पे इंटरनली जो है डिस्प्लेस्ड हो चुके हैं। अब ह्यूमैनिटेरियन एड जो है यहाँ पे कोई भी प्रोवाइड नहीं कर रहा, ह्यूमैनिटेरियन एड जो है पूरे तरीके से यहाँ पे ब्लॉक है और इकोनॉमी जो है यहाँ पे पूरी तरीके से गिरती जा रही है। अब इंडिया जो है यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इंडिया जो है यहाँ पे एक तरीके से ऐसा अपीयर हो रहा है जिस तरीके से वो रिजाइन करके बैठा हो, ठीक है। वहाँ एक तरफ अगर आप देखो तो म्यांमार की स्थिति खराब होती जा रही है, लेकिन दुनिया भर के देश जो है यहाँ पे म्यांमार की तरफ ध्यान ही नहीं दे रहे। अब ये जो तत्मदा हुआ है, मतलब ये जो जो मिलिट्री रिजीम जो है यहाँ पे आ गई है, ये डीप कंसर्न की बात है। हर बार जो है एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो है जयशंकर है इस चीज़ को यहाँ पे बताते हैं। अब देखो इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो क्राइसिस चल रहा, मतलब श्रीलंका में यहाँ पे क्राइसिस चल रहा था, तो भारत ने आगे आके बहुत अच्छी मदद करी, लेकिन वहीं म्यांमार में जो है यहाँ पे क्या है, कुछ भी नहीं है। श्रीलंका को जो है मोदी एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रहा है, 3.5 बिलियन की जो है क्रेडिट यहाँ पे दी, इसके अलावा एसेंशियल फ्यूल भी जो है यहाँ पे दे रहा है। वहीं अगर आप देखो तो होम मिनिस्टर जो अमित शाह है उन्होंने यहाँ पे ऑर्डर किया कि रेफ्यूजीज जो है उनकी री एंट्री नहीं होना चाहिए। मिजोरम के चीफ मिनिस्टर जोरमथांगा यहाँ पे ये कहते हैं कि भैया इस तरीके से अगर करेंगे तो हम कैसा चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे म्यांमार के जो आसपास के लोग हैं ना, इंडिया और म्यांमार के बीच में चौदह दिन की जो है रिबेट यहाँ पे दी जाती है। चौदह दिन जो है आप यहाँ पे आ जा सकते हो, ठीक है, रह सकते हो। लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि यूनियन एडमिनिस्ट्रेशन और मिजोरम जो है एड यहाँ पे थोड़ा बहुत तो दे रहा है, लेकिन इंडिया की पॉलिसी अगर आप देखोगे तो आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। हम डेमोक्रेसी पे भरोसा करते हैं, लेकिन आखिरकार कोई भी देश को जो है यहाँ पे मदद नहीं कर रहा म्यांमार की। अब देखो अगर हम मदद नहीं करेंगे तो दूसरे देश जो है बिल्कुल यहाँ पे इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। अब यहाँ पे बात करेंगे अगर आसियान की, तो आसियान जो है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है कि म्यांमार में सिचुएशन को जो है कंट्रोल करे, ठीक है। तो एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्टर्न जो एसोसिएशन है बेसिकली, इसके अलावा जो मिलिट्री रिजीम है म्यांमार में, वो यहाँ पे पाँच पॉइंट को जो है बताती है कि अगर पाँच पॉइंट जो है यहाँ पे फुलफिल हो जाएंगे तो हम जो है यहाँ पे वायलेंस को एंड कर देंगे। लेकिन देखो ये नेगोशिएशन चल रहा था, लेकिन तभी जो है यहाँ पे क्या जनता रिजीम ने पूरे तरीके से इन सब चीज़ों को पोस्टपोन कर दिया कि नहीं ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं होगा। अब आसियान जो है यहाँ पर रिएक्ट करता है, लेकिन US, European Union, Australia, Canada जो है यहाँ पे अनाउंस करते हैं कि हम जो है जो सैंक्शन है वो यहाँ पे अनाउंस कर देंगे। यूरोपियन यूनियन जो है यहाँ पे सैंक्शन भी यहाँ पे इम्पोज कर रहा है आर्म सेल को लेके कि हम जो है इनको आर्म्स यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप देखोगे तो आसियान जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रहा। आसियान के जो मेंबर्स हैं वो यहाँ पे जो है कंटिन्यूसली जो ट्रेड है वो जो है यहाँ पे कर रहे हैं, और इससे क्या हो रहा है, इनकी इकोनॉमी जो है यहाँ पे, इनके पास पैसा तो यहाँ पे आ ही रहा है। अब रशिया चाइना जो है एक टॉम जो है आर्म एक्सपोर्टर है किसके तत्मदाओगे पोस्ट कूप के समय अगर आप देखोगे। इसके अलावा इंडिया का जो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है ये भी जो है जनता को यहाँ पे क्या कर रहा है, रिमोट एयर डिफेंस सिस्टम जो है दे रहा है, कोस्टल सर्विलेंस इक्विपमेंट यहाँ पे दे रहा है। तो मेनली यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया हमारी जो बॉर्डर है लैंड सी बॉर्डर जो म्यांमार से लगती है, तो वो काफ़ी ट्रबल फेस कर रही है। अगर क्रॉस बॉर्डर इंसर्जेंसी जो है यहाँ पे बढ़ेंगी दो देशों के बीच में, अगर हमने जो है म्यांमार को अभी यहाँ पे टैकल नहीं किया तो यहाँ पे आने वाले समय में बहुत सारे जो ग्रुप्स हैं, रीजनल ग्रुप्स हैं, वो यहाँ पे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि मोदी एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ पे समझना चाहिए कि ये एक अलार्मिंग है। अगर हमने यहाँ पे स्टेप नहीं लिए ना आज के समय, तो चाइना जो है म्यांमार में अपनी इंसर्जेंसी यहाँ पे बढ़ा देगा, म्यांमार को फंड करना यहाँ पे शुरू कर देगा। उससे क्या होगा कि हमको जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे नुकसान होगा। लेकिन अगर आप 2011 से 2021 तक देखो तो क्रॉस बॉर्डर जो इंडियन इंसर्जेंट्स हैं उनमें जो है हमको टिप्ट देखने को मिला, मतलब काफ़ी कमी जो है यहाँ पे देखने को मिली है। अब अगर आप देखोगे तो सिक्योरिटी का भी इशू अगर आप देखोगे तो जो मिज़ो पीपल्स यहाँ पे रहते हैं तो वो जो है म्यांमार में आते जाते रहते हैं वहाँ के लोग। वहीं अगर हम श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका में अगर आप तमिल से देखोगे तो इनमें भी जो है काफ़ी प्रॉब्लम हमको देखने को मिली। तो यहाँ पे मोदी एडमिनिस्ट्रेशन जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं जो श्रीलंका है उसको यहाँ पे सपोर्ट करता है, लेकिन अगर आप म्यांमार में देखोगे तो वो जो है बिल्कुल यहाँ पे सपोर्ट नहीं करे। इसके अलावा यूरोप का जो मिलिट्री सपोर्ट है यूक्रेन यहाँ पे जो है दे रहा है, मतलब यूक्रेन को जो है यूरोप पूरा यहाँ पे मदद दे रहा है, लेकिन एशियन कंट्रीज़ जो है यहाँ पे मदद नहीं कर रही। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि एशियन जो देश हैं उनको भी जो है यहाँ पे यूनिटी शो करनी है चाहिए, मतलब म्यांमार में जिस तरह की सिचुएशन है उन सबको जो है बिल्कुल हमको यहाँ पे टैकल करना चाहिए। वहीं 2008 में अगर आप देखो तो म्यांमार में जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है यहाँ पे फॉर्म हुआ, लेकिन यहाँ पे उसके कॉन्स्टिट्यूशन में ये कहा गया कि 20% जो है यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली सीट जो है मिलिट्री की यहाँ पे होंगी। इसके अलावा लेकिन ये भी जो है एक्सपेरिमेंट यहाँ पे पूरी तरीके से फेल हो गया। अब यहाँ पे कोई भी फ्रीडम ही नहीं है म्यांमार में कि हम जो है अपने जो लीडर्स हैं उनको यहाँ पे इलेक्ट कर पाएँ। आंग सान सूकी को भी यहाँ पे जेल में डाल दिया गया। इसके अलावा उनके ऊपर जो है कई सारे इल्ज़ाम भी यहाँ पे लगे कि इन्होंने जो है करप्शन किया है, ठीक है। वहीं अगर आप म्यांमार के जो आस पड़ोस के देश अगर आप देखोगे तो वो भी जो है कहीं यहाँ पे मदद नहीं कर रहे, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया ये जो पूरी सिचुएशन यहाँ पे बन रही है, म्यांमार अगर हमारा नेबर है तो हमको जो है बिल्कुल उसकी जो है मदद करनी चाहिए, मतलब जो लोग हैं उनकी जो है हमको यहाँ पे मदद करना चाहिए। और अगर इसी तरीके से मिलिट्री रूल चलता रहा म्यांमार में तो क्या होगा, आने वाले समय में बहुत सारी प्रॉब्लम जो है हमको देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि क्वाड ग्रुप जो है, जैसे यूएस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, इंडिया हो गया, इनको भी यहाँ पे सैंक्शन जो है इम्पोज करने चाहिए। तो म्यांमार को जो है यहाँ पे कुछ समझ में आएगा, म्यांमार की जो मिलिट्री रूल है उसको कुछ यहाँ पे समझ में आएगा। और देखो ये हमारा नेबरहुड है कि हमको जो है हम कई डिकेड से जो है म्यांमार को यहाँ पे झेलते आ रहे हैं, क्योंकि म्यांमार में कई सारे इंसर्जेंस ग्रुप जो है आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसमें जो है हमको डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हमने मदद नहीं करी तो चाइना जो है अपनी ग्रुप यहाँ पे बनाता रहेगा, मतलब चाइना जो है अपनी ग्रिप यहाँ पे बनाता रहेगा। तो एक वैक्यूम जो है हम प्रोवाइड कर रहे हैं किसको, चाइना को, ठीक है। तो यही चीज़ जो है यहाँ पे कही गई। आगे अगर आप देखो तो ये कल का न्यूज़ आर्टिकल है जो एक तारीख हम डिस्कस कर रहे हैं कि भैया सोशल मीडिया पर ट्राई कलर जो है यहाँ पे लगाना है, तो ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो है इस चीज़ को यहाँ पे कहा हुआ है। आगे बढ़ते टर्बुलेंस अहेड। अब देखो इस आर्टिकल में सिंपली यहाँ पे ये कहा गया कि जिस तरीके से एयरलाइंस में आप देखोगे तो आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी, एयरलाइंस में हमको टर्बुलेंस देखने को मिल रहा है, कहीं इमरजेंसी लैंडिंग हुई, ठीक है। अब इमरजेंसी लैंडिंग जो है आज के समय एक सबसे बड़ा कंसर्न आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भैया सेफ्टी का जो कंसर्न है एयरलाइंस में वो आज के समय सबसे बड़ी जो है एक वरी है। अगर आप देखो तो फाइनेंशियल हेल्थ जो सेक्टर है वो भी यहाँ पे डिक्लाइन हो रहा है, ठीक है। इससे अब देखो हो क्या रहा है, रिसेंट इंसिडेंट अगर आप देखो तो एयरलाइंस में जो है कई सारे टेक्निकल ग्लिचेस हमको देखने को मिले, कई सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिले। एक में तो यहाँ पे धुआं भर गया, इसके अलावा इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ गई। तो एविएशन इंडस्ट्री आज के समय जो है यहाँ पे अपने जो ट्रमेंडस एफर्ट्स है वो यहाँ पे लगा तो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो आपको मार्केट में जो है एक मेजर कॉम्पिटिशन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बहुत सारी एयरलाइंस कंपनीज हैं तो उनको यहाँ पे वो बैठ तो सकती नहीं है, वो कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे अपग्रेडेशन कर रही हैं। अब अपग्रेडेशन करने में यहाँ पे चाहिए पैसा, ठीक है। इसके अलावा अगर हमको एयरलाइंस में सेफ्टी को यहाँ पे इंश्योर करना है तो जो डेटा है इंटरनेशनल ट्रैफिक एसोसिएशन का कि यहाँ पे जो एक्सीडेंट है हमको 9.9 लाख फ्लाइट्स में 2021 में ये जो है कम देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर आप ग्लोबली देखोगे तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा है। वहीं अगर आप इसको पिछले कई सालों से कंपेयर करोगे तो आपको जो है ये काफ़ी कम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मेनली इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा जा रहा है। और यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि भैया इंसिडेंट जो हो रहा है एयरलाइंस में ये मिनिमम इक्विपमेंट लिस्ट की वजह से भी यहाँ पे हो रहे हैं। अब देखो हो क्या रहा है, पहली बात तो जो पार्ट्स आते हैं वो महंगे आते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि जो मिनिस्ट्री है उसको यहाँ पे ये भी अप्रूव करना चाहिए कि भैया एयरलाइंस का जो किराया है वो यहाँ पे बढ़ा सकें, मतलब जिस तरीके का यहाँ पे मेंटेनेंस दे रहे हैं ना, ठीक है, तो अगर मेंटेनेंस यहाँ पे ज़्यादा होगा तो पैसा भी यहाँ पे ज़्यादा लगेगा, तो कंपनी को भी ज़्यादा पैसा चाहिए अपने एयरक्राफ्ट्स को यहाँ पे मेंटेन करने के लिए। तो यहाँ पे यही बताया गया कि भैया हमको जो है यहाँ पे क्या करना चाहिए, जो सरकार को यहाँ पे परमिशन देना चाहिए कि भैया आप जो है फ्लाइट्स के जो रेट्स हैं वो यहाँ पे हाइक्स कर सकते हो, तो उससे जो है प्रॉपर तरीके से मैनेजमेंट कर पाओ।
ठीक है, तो इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा क्या है। नेक्स्ट हम बात करें टोमेटो हम्बल आरबीआई। अब देखो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि मॉनेटरी पॉलिसी जो है सिर्फ यहाँ पे inflation को जो है कंट्रोल नहीं कर पा रही है भारत में। अब अगर आप आरबीआई को देखोगे तो आरबीआई यहाँ पे ये कहता है कि हम जो है यहाँ पे आरबीआई का जो है काम होता है कि चार प्लस टू पॉइंट परसेंट जो है परसेंटेज जो है यहाँ पे inflation को कंट्रोल करना। अब 2020 में जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो inflation जो है यहाँ पे 7.1% आपको देखने को मिल रहा है। वहीं होलफ्लेशन जो होल प्राइस होलसेल प्राइस इंडेक्स है वो करीब 15.18% हो गया 2022-23 में। तो आरबीआई जो है यहाँ पे ये कहता है कि भैया 6% का जो inflation है उसको जो है हम यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, लेकिन ये 6.7% हो गया। अब आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी है, जो मेजर पॉलिसी है, उस पर रेपो रेट है। तो रेपो रेट जो है तरीके का इनके पास ब्रह्मास्त्र है, ठीक है, जो यहाँ पे क्या करेगा, inflation को यहाँ पे रोकेगा। तो 4.9% जो है परसेंट हमको जून में देखने को मिला। अब ये करीब 5.5% जो हमको देखने को मिल रहा है। अब देखो कई बार यहाँ पे मैंने बताया है कि रेपो रेट बढ़ाने का मतलब क्या है। रेपो रेट जब बढ़ता है तो इसका सिंपली मतलब ये है कि इंटरेस्ट जो है आरबीआई यहाँ पे बढ़ा रहा है। आरबीआई क्या करता है, बैंकों को यहाँ पे लोन देता है, तो रेपो रेट जो है यहाँ पे बढ़ जाएगा। मतलब जो बैंक आरबीआई से लोन ले रहे हैं तो वो ज़्यादा इंटरेस्ट पे लेंगे। तो ऑब्वियस सी बात है कि अब जब बैंक हमको लोन देगा तो उसका इंटरेस्ट भी यहाँ पे बढ़ेगा। तो इंटरेस्ट बढ़ेगा तो लोग क्या लोन लेंगे? नहीं, नहीं लेंगे। आप भी नहीं लोगे, मैं भी नहीं लूँगा। तो लोगों के पास यहाँ पे पैसा कम होगा। जब लोगों के पास पैसा यहाँ पे कम आएगा तो लोग क्या करेंगे, उस पैसे को जो है कम खर्चा करेंगे। तो पैसे जो है ऑलरेडी यहाँ पे कम खर्चा करेंगे। जब पैसे ही यहाँ पे कम होंगे तो खर्चा भी आप कम करोगे। तो आरबीआई जो है, तो यहाँ पे इसी आर्टिकल में यही कहा गया कि भैया आरबीआई जो है, मतलब रेपो रेट जो है एक तरीके का आरबीआई का ब्रह्मास्त्र है, जिसके थ्रू ये क्या कर रहे हैं, पूरे तरीके से जो सीरियल्स हैं, जो फूड है, इन सब के प्राइसेस को जो है यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा गया। तो भाई ये था 1 और 2 अगस्त 2022 के न्यूज़ आर्टिकल जो जो पब्लिश हुए थे वो सब मैंने आपको बता दिए। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।